IPL 2022, CSKVSKKR, महेंदर सिंग धोनी का बल्ला कप्तानी छोड़ते ही जम कर बोला, 18 गेंद में खेल पल्टा, add underscore circle, KKR ने पहले ही मैच में कर दी गल थी, 38 रन बनाने वाले खिलाडी को दिया मौका, नई दिल्ली, धोनी है ना, यह बात सिर्फ यूँ ही नहीं कही जाती है, IPL 2022, वो भरोसे का दूसरा नाम है, IPL 2022 में कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ ओपनिंग मैच में महेंदर सिंग धोनी ने इस बात को सच कर दिखाया, इस मैच में डिफैंडिंग चैंपियन चेननाई सुपर किंग्स का एक वक्त पर बुरा हाल था, KKR ने टॉस जीत क पहले चे को बल्लेबाजी का नियोता दिया, CSK ने 11 ओवर में ही अपने 5 विकेट 61 रन के स्को पर गवा दिये थे, शिवम दूबे के रन आउट होने के बाद धोनी खेलने उत्रे और मुश्किल में दिख रही टीम को न सिर्फ संकट से उबारा, बलकी सम्मान जनक स्को तक पहुचाया, 40 साल के महेंदर सिंग धोनी को शुरू में रन बनाने में काफी परेशानी हुई, यह उनके बल्लेबाजी आंकड़े से पता लग रहा, उन्होंने पहले 15 रन 25 गेंद में बनाए, लेकिन अगले 29 रन सिर्फ 13 गेंद में ठोक दिये, यह बताता है कि धोनी की उ ओवर तक विकेट बचाकर और फिर ताबर तोर शॉट खेले, उन्होंने आंद्रे रसिल के 18 वे ओवर में तीन चोके जड़े और यही से खेल का पासा पलड दिया, उन्होंने 20 वे ओवर की पांचवी गेंद पर एक रन लेकर अपना अर्धशतक पूरा किया और टीम को 131 30 रन के सम्मानजनक सको तक पहुचाया, धोनी और जडेजा ने आखरी 18 गेंडों में कुल 47 रन जोड़े, यह भी पड़े, IPL 2022, MS धोनी 40 साल के होकर भी CSK के 10 खेलाडियों पर भारी